तो चलिए दोस्तों फिर शुरू करते हैं। यहाँ पे आज का बीटीएसटी किस हिसाब से प्लान होगा। market फिलहाल जिस हिसाब से ये जो साइड गया है, मतलब ऐसा लग रहा है कि जैसे कुंभकर्ण जैसा सो गया है। लेकिन यही बात करेंगे कि भाई हमारे चैलेंज की, हमारा चैलेंज जो एक लाख रुपए था सितंबर में, I hope उसका जो डेली व्लॉग्स है आप लोगों को यहाँ पर टाइम पे मिल जाता है। एंड आप लोगों का ये जर्नी है वो कैसा चल रहा है let me know. कल एक बहुत अच्छा ब्रेकआउट यहाँ पे देखने मिला, पर in the end global market की वजह से वहां पर डाउन आ गया, पर कोई दिक्कत नहीं है। इसी चीज को कहते हैं market थोड़ा अनसर्टेन होता है। पर मॉर्निंग में हम लोगों ने यहां पर अगर आप देखोगे एक एनालिसिस ऑफ जस्ट सिंपल एक प्राइस एंड वॉल्यूम के ब्रेकआउट से हमने पकड़ा था यहां पर एशियन पेंट। एशियन पेंट के बाद हम लोगों ने यहां पे पकड़ा पीडीलाइट, मतलब दोनों stocks जो ऑलमोस्ट 20-20% से ज्यादा यहां पर क्रॉस कर चुके हैं, जिसमें हमें रिटर्न मिला and we have ended in a very decent green. But बात करते हैं इंडेक्स की। इंडेक्स जो लोग सिर्फ इंडेक्स पे ध्यान रखते हैं उनको काफी दिक्कत हुई होगी और आज यहाँ पे फ्लैट है। अब कल के लिए क्या लेके जाए, कॉल या पुट, ये जो बात होती है तो उसको कैसे एनालिसिस करते हैं वो इस पर्टिकुलर वीडियो में देखेंगे। तो मेक श्योर वीडियो को यहाँ पे लाइक कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। एंड इन दी एंड मेरा जो पिक रहेगा वो मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट दे दूंगा, तो टेलीग्राम का लिंक कहां पर है, नीचे कमेंट बॉक्स में यहां पर मिल जाएगा। अब बात कर लेते हैं, देखो एक पहले बात कर लेते हैं निफ्टी बैंक की। यहाँ पे एक बहुत भयंकर यहाँ पे एक कंसोलिडेशन चल रहा है, दो it's looking a positive sign, क्योंकि गैप डाउन के बाद यहाँ पर ये गिरने से इसने मना कर दिया और अपने एक रेजिस्टेंस के पास यहाँ पर होल्ड कर रहा है। अगर आज यहाँ पे क्लोजिंग, अभी क्लोजिंग आने में ऑलमोस्ट यहाँ पे 40-50 मिनट है, 51,500 अगर आज ये बहुत अच्छे से क्रॉस कर, कर देता है तो हमें वापस से एक अच्छा सा 300 पॉइंट का हमें जंप देखने मिल सकता है। ग्लोबली की वजह से यहाँ पे नीचे नीचे market खुला था, तो अल्टीमेटली मेरा व्यू पॉजिटिव है। तो ऑब्वियसली बात है कि एक्सपायरी पे यहाँ पर क्या है, जो ट्रेड है वहां पर खत्म हो जाएगा, तो हम लोग नेक्स्ट एक्सपायरी पे यहाँ पे हम लोग 52,000 का कॉल हम लोग यहाँ पे रेडार पे रखेंगे। अगर ध्यान इस बात का हमें यहाँ रखना है कि आपको याद रखना कि आपको ये देखना पड़ता है ट्रेड लेने से पहले कि उसका में रिटर्न कितना बन सकता है। क्लोजिंग के ऊपर ही रिटर्न बनेगा, अगर ये बीच में खत्म कर देता है तो कुछ नहीं आएगा, तो जबरदस्ती कुछ यहाँ पर नहीं करना है। बात कर लेते हैं निफ्टी फिफ्टी की। निफ्टी फिफ्टी में भी यहाँ पे पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम लगाएंगे तो एक हमारे पास बायर जोन था और सेलर जोन था जो हम इतने लंबे टाइम से एनालिसिस कर रहे थे। बात एक ये बहुत अच्छी बात है कि भाई गैप डाउन खुला एंड उसके बाद यहां पर हमें क्या है, एक जो रिकवरी है वो यहां पर देखने मिली। ये गैप डाउन खुला और उसके बाद यहां रिकवरी मिले। लेकिन अगर यहां पे देखेंगे तो एक यहां पर एक रेजिस्टेंस है और ये जो गैप पेंडिंग है, अगर आज यहां पर क्लोजिंग 25,200 के ऊपर आ जाती है तो हमें पॉजिटिव साइन मिलेगा, नहीं तो ये पैटर्न आपका ऐसे यहाँ पे अगर देखोगे तो ये टर्न अराउंड हो जाएगा, ये एज अ रिजेक्शन हो जाएगा। अगर ये 25,200 के ऊपर आता है तो मेरा जो पिक रहेगा वो 25,100 के पास यहाँ पर रहेगा। इधर अभी इस पर्टिकुलर market में ज़्यादा नेगेटिव हमें दिख नहीं रहा, पर इसकी वजह से मैं आप लोगों के लिए दो stocks भी यहाँ पे एनालिसिस के लिए लाया हूँ। तो मेक श्योर I hope आप लोगों ने वीडियो को लाइक कर दिया होगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दिया होगा। मेरा क्या पिक रहेगा वो मैं आपको बताऊंगा इन दी एंड, टेलीग्राम पे भी बताऊंगा, तो टेलीग्राम पे का लिंक कहाँ पर है कमेंट बॉक्स में। बात कर लेते हैं एशियन पेंट। मैं आपको एक ट्रिक बताता हूँ, क्रूड ऑयल और Asian paint vice versa connected है, मतलब क्रूड ऑयल कल गिरा, आज एशियन पेंट भागा। तो एशियन पेंट में आज जो वॉल्यूम है वो बहुत अच्छा है, तो आप इसको बिल्कुल एक रेडार पे रखें। दूसरा जो हमारे रेडार पे आया है वो आया है पीडी लाइट। पीडी लाइट का यहाँ पे वापस से लगा लेते हैं।
पीडी लाइट, ठीक है, पीडी लाइट, पीडी लाइट इंडस्ट्रीज का हमने यहाँ पे चार्ट लगाया। पीडीएल, पीडी लाइट में मस्त एकदम वॉल्यूम के साथ एक जो आप यहाँ पे देखोगे price action higher high higher low higher high higher low. यहाँ पर अगर 3240 के ऊपर आज क्लोजिंग मिल जाती है तो आज हमारे लिए अगेन एक वेरी अच्छा साइन दिखेगा, क्योंकि वॉल्यूम यहाँ पर अभी भी इंटैक्ट है। तो एशियन पेंट, पीडी लाइट हमारे रेडार पे है। निफ्टी बैंक, निफ्टी 50 में क्लोजिंग का इंतजार करेंगे। चार्ट पॉजिटिव ही दिख रहा है, नेगेटिव साइड का अभी कुछ दिख नहीं रहा। ग्लोबली कुछ आता है तो वी विल लेट मी, जो आपको इंडिकेशन है वो मैं आप लोगों को टेलीग्राम पे अपडेट दे दूंगा। तब तक के लिए मेक श्योर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट एनालिसिस में। एंड फॉरेक्स Trading हमने शुरू कर दिया तो मिलते हैं वहां पर। मेक श्योर मिलते हैं रात को 8 बजे लाइव पे। Thank you.